आप सभी जानते हैं कि बिहार में रासन कार्ड में सुधार के लिए है फिर नाम जोड़ना नाम डिलीर करना सभी चीज़ जोए online हो रहा है लेका जोड़ देखिए अगर वीडियो थोड़ा सी बैच्छा लगे तो फ्लीस भाई को सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक कर सकते हैं क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है देखिए सबसे पहले अपने कॉम्प्यूटर के ब्राउजर में टाइप करना है egtunet.com तो रसा नीचे आएंगे तो अभी तो पोस्ट आपको यहाँ पर मिल जाएगा लेकिन थोड़ देर के बाद आएंगे तो पोस्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा तो आप यहाँ पर स बढ़ सकते हैं समझ सकते हैं नीचे आने के बाद यहाँ पे बिहार रासन कार्ड नेम एड ओनलाइन के सामने जो लॉग इन का ऑप्शन है बस इस पर आपको क्लिक कर देना है अब जैसे इन क्लिक करेंगे तो रासन काड का जो पीसेल पोटल है आपको यहाँ पे भेज दि सबसे पहले साइन आप फोर मेरी पाहचान के आप्शन पे आपको क्लिक कर लेना होगा जैसे इन के बीनाम से रासन कार्ड है उनका फस्ट नेम लास्ट नेम यहाँ पे डेट बड़्ड कलेंगे ठीक है उसके बाद यहाँ पे जिन आपको बताना है कि male है कि female है, यहाँ पे उनका जो है जन परचाय का ID और यहाँ पे password आपको बताने हैं आप चाहें तो कर सकते हैं बट आप इसको इसकी भी कर सकते हैं जो official यहाँ पे portal है उसका जो dashboard है आपके सामने इस तरह से open हो जाएगा यहाँ पे बिहार estate services का option पे आपको click करना है ठीक है अब यहाँ पे login के option पे आपको click करना होगा अब आपके सामने पूरा details से यहाँ खुल के आ जाएगा अब देखिए यहाँ पे थुरस आपको सवधानी बरतना है क्योंकि यहीं से सारा काम आपका start होगा तो यहाँ पे रासन कार्ड के जो आवेदक है और जो भी mobile नमर आपने जनपर चया में रजिटर करते समय दिया हुआ है यहाँ पे केप्चा डालना है और सम्बीट के option पर click करना है आपके सामने कुछ इस तरह से dashboard open हो जाएगा दिया रखिएगा जिनके भी रासन कार्ड में आप कुछ edit करना चाहते हैं delete add करना चाहते हैं उनके नाम से ही registration आपको करना है apply का option पर click करना है apply for correction का option पर जाना है और आपना जो रासन कार्ड नंबर है उनका ही डालना है जिनके नाम से आप यहाँ पर registration किये हुए हैं यहाँ पर डालेंगे search का option पर click करेंगे तो आप यहाँ पर live देख रहे हैं कि इनका जनकारी इस तरह से आ जाएगा यहाँ पर जो भी करधारी का बरिष्ट महिला है वही यहाँ पर उनका आवेदक होंगी जैसे कि आप नीचे भी देख सकते हैं कि एक नमर में जिनका नाम है आवेदक महिला का नाम वही नाम जो यहाँ पर भरना है जैसे कि अंग्रेजी में हिंदी में उनके पिता का नाम अग्रेजी में, हिंदी में लिंक बताना है यहाँ पर कारढ़ारी के साथ समन्द क्या है स्वाई करिएगा, जाती हाँ पर जो भी है स्वाई करिएगा, अगर आप रिज्चन करीटीगरी से आते हैं तो जाती पमापतर दीजिएगा आय का स्रोथ क्या है आप यहां पर बता सकते हैं नहीं है तो ना कर दीजिएगा मासी काय कितना है दसार से ज्यादा नहीं होना चाहिए उसके बाद मासी काय का सटिफिकेट नमबर पड़िवतन क्यों करना चाहते हैं तो यहां पर देख सकते हैं कि चार्ड में बरजित बेवरों में असूधी या, किसी परकार का जो जनकारी है, उसमें असूधी पायागया है, उसको आप सभी करना चाहते हैं, तो Select करेंगे, धन्याप पे कौन सा बैंक है, आपको बताना है, और काडधारी का बैंक साखा क्या है, आपको यहाँ पे Select कर लेन और उसके बाद यहां पर खाता नम्बर आपको डालना है यहां पी पूरा उंका जो आवासी पता है लिखना इसाट क्रेटर्स ज्यादा नहीं होना चाहिए संबीड के ओप्षन पर आपको क्लिक करना है तो जैसे ही संबीड करेंगे तो आपका जो डेटा है यहां पर से करेंगे ठीक है तो आपके सामने पूरा इनकारी खूलेगा देखिए नाम में विए इडीट कर सकते हैं पिता-पती का नाम भी कर सकते हैं लिंक में भी कर सकते हैं जनमतिति में भी कर सकते हैं और यहां पर विवायत इस्तिति भी आप यहां पर कर सकते हैं और इसको भी कर सकते हैं अधार संख्याई उनका डाल देंगे यहां पर जिस तरह से उनका नाम है अधार पर वही नाम जो है आपको यहां पर डालना होगा अ यहां पर आपको बताया। मैं अपको क्लिक करने है। अब यहाँ पर नीचे आईएगा तो अब यहाँ पर माल लिजिए आप अपडेट कर लिजिएगा submit and go to and access verification का option पर click करेंगे यहाँ पर आपको नहीं नहीं करना होगा ठीक है यहाँ पर मैं आपको बतायता हूँ नहीं नहीं करना होगा ठीक है और उसके बाद submit and go for documents upload के option पर click करना है अब यहाँ पर documents आपको upload करने होंगे सभी documents आपको देने होंगे जो भी documents है और सभी documents को आप टीक कर लिजिएगा जो आपको देना है यहाँ ठीक है इस तरह से documents के आपके upload करने मैं आपको बतायता हूँ देखिए यहाँ पर जो select documents का option दिया गया है इसमें एक PDF ही बनाना है इस तरह से एक PDF ही बनाईएगा जिसमें आवेदक का धारकाड आवेदक का निवास आवेदक का bank passbook अगर आवेदक या फिर member में कोई big blank है तो big blank certificate और सभी राशनकाड धारी जितने भी मतलब राशनकाड में सदस्य हैं सभी का यहाँ पर आपको अधार काड इसमें करके आपको यहाँ पर upload करना है यहाँ पर signature आवेदक का और पूरा group family यहाँ पर फोटो जो है उसको आपको लगाना है यहा अब भी भी application का जो status है चेक करना चाहते हैं application पर click करके check कर सकते हैं जैसे कि आपने देखा कि मैंने आपको clear करके बता दिया कि राशनकाड में किसी परकार का कोई सुधार करना है तो किस तरह से बड़ी असानी से घर बैठे सुधार कर सकते हैं सुधार करने के बाद ऐसा न जनकारी बता दिया है फिर भी आपके मन में किसी परकार कोई भी सवाल होगा तो आप हमें comment section में comment करके पूछ सकते हैं जहां तक मुनी knowledge होगी आपको बताने की कोशिस की जाएगी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद